आजे हम श्रिम अध्याय साथ ज्यान विज्यान योग का श्लोग 11 दिखते हैं पहला चरण ब और पूरे पूरे अक्षर दोनों में अमिक्स करेंगे बला शब्द पूरानी के बाद अनुस्वार आधा म बलम बला पूरे पूरे अक्षर दोनों में में करेंगि बलम चाह पूरे है शब्द पूरानी के बाद अनुस्वार आधाम जा पूरे हैं पूरे के बाद अनुस्वार आधाम जाह म पैणा चरण रिपीट बलम बलम बलवत का हम काम में अमिक्स करेंगे काम राग वीवर व पूरा आधार के साथ अधियक्षर को पूरे के साथ पढ़ना है वीवर जी छोटी मात्रा लंबा नहीं कीचेंगे त पूरा आधाम तम विवर जितम आधार और जी इसको आप राइट साइड में देखेंगे एक्चुली लिखावा ऐसा था इसमें उपर जो मातर है उसको बोलेंगे आधार और जी ठीक है इसलिए ये ऐसे लिखा गया है सेकेंड चरण रिपीट कामराग वीवर जीतम पहला और दूसरा चरण साथ में बलम बलवताम चाहम कामराग वीवर जीतम ठर चरण धा मापी आधार की मातरा है इसको आप आधार दिख सकते हैं उपर मातरा आधार है और माँ आधी रा को धार की साथ पढ़ा धर्मा वीरुद्धो आधा द और धो कैसे बना इस तरह से इसका मतलब वो अधा आधा है और नीचे धो से धनुष पूरा अक्षर है अक्षर जो भी पूरा होता है उस पे मातरा लगती है इसलिए धो की मातरा धो पे लगी है वीरुद्धो धर्मा वीरुद्धो वह पे बड़े उकी मात्रा लंबा कीचेंगे भूतेशू थर्द चरण रिपीट धर्मा वेरुद्धो भूतेशू चौथा चरण कामो की बाद में अवग्रह अवग्रह का मतलब आपको मूकी मात्रा को खीचना है कामो खीचते वे आदा स जो दिख रहे हैं अंदर उसको इसको खीचते वे साथ बोलना है कामो स मी क्योंकि स इसके साथ आगया तो बचा क्या म म पे ए की मात्रा लगा कि मी बना दिया कामो स मी देखिए खीचना इसलिए जरू है क्योंकि यहां पर अवग्रह कोई कामो स मी नहीं पढ़ना ठीक है कामो स मी भर पूरे पूरे अक्षर दोनों में आमिक्स करेंगे भर त पूरा श के उपर आधा रह आधा रह और श तो आधे रह को त की साथ पढ़ेंगे भरत तर कुछ लोग इस शग्द को बहुत गलत पढ़ते हैं इसलिए ध्यान से स पहला रह पूरा है तो इसको तो अपने पढ़ दिया भर फिर त की बार जो आधा रह वो आधा क्षर है इसलिए भरत तर भरत तर शभा भरत तर शभा भरत शभा तर चरण रपीट कामो स मी भरत शभा हर और पोर चरण साथ में धर्मा विरुद्धो भूतेशो कामो स मी भरत शभा शब्द सौरी पूरिश लोग का एक साथ उच्चारण बलं बलवतां चाहं कामराग विवर्जितं धर्मा विरुद्धो भूतेशो कामो स मी भरत शभा अगें अगें बलं बलवतां चाहं कामराग विवर्जितं धर्मा विरुद्धो भूतेशो कामो स मी भरत शभा अगें बलं यानी बल बलवतां यानी जैसे कल बुद्धी मता शब्द था उसका मतलब था बुद्धी मान वैसे बलवतां का अर्ट हो गया बल्वान चाहं इसमें दो शब्द जुड़ेवे हैं चाहं यानि च धन एहम अ और च च और एहम अ और अ की मातरा मिलके यहां पर आ बन गया है च धन एहम यानि च यानि और एहम यानि मैं मैं बल में बलवानों में बल हूँ कैसे काम राग विवर जितम यानि विवर जितम यानि रहित किस से काम और राग से रहित मैं बलवानों में बल हूँ तो मैं काम और राग से रहित बलवानों में बल हूँ ठीक है काम और राग यानि किसी भी तरह की बलवान जो होता है उसमें बल तो है लेकिन उस चीश का अभीमान है इस चीश से प्रेम है कि मैं हूँ इसके काड़ में कुछ भी कर सकता हूँ और काम ना रहती है कि मेरे को इस से प्रशेंशा मेरेगी, उससे रहित खबार ने ये नहीं बुला कि बल्मान कहीं लोग होते हैं उनमें बल भी रहते हैं लेकिन उसके साथ साथ अबीमान होना नहीं काम और राक से रहित बल मैं हूँ धर्मा विरुद्धो भूतेश धर्मा विरुद्धो यानि धर्म से अविरुद्ध इसमें धर्म अलग हुआ अ की मातरा अविरुद्ध यानि धर्म के विरुद्ध जो नहीं है अगर विरुद्धो ता यानि जो तो धर्म के विरुद्ध है यहां पर धर्म और अविरुद्ध दो शब्द जुड़ें तबी तो आखी मात्रा बनी है धर्म विरुद्धो तो नहीं लिखा भा ना धर्म विरुद्धो यानि धर्म दन अविरुद्धो यानि धर्म से जो व अर्जुन का नाम है भारत वंशी अर्जुन मैं काम और राग से रहित बलवानों में बल हूं सभी प्राणियों में जो धर्मय युक्त प्राणी हैं उनमें काम मैं हूं इस तरह से भकवाल ने अपनी बात बताई कि बलवानों में काम और राख ना हो तब वो बल मैं हूँ और जो सभी प्राणी जो धर्म के युक्त हैं उनके अंदर काम मैं हूँ काम यानि यहाँ पर काम कामना से लिल्टेट नहीं है अब यहाँ पर पहले ही बताती है धर्म युक्त जो धर्म के मार्ग पर चल रहा है तो फिर उसका काम उस वो काम में हूँ यह नहीं कि धर्म के अपॉजर्ट चले उसके बाद में हर चीज शास्त्र विरुद्ध करके फलकिछा करे वो नहीं वो व्यक्ति भगवान उसमें भगवान ने अपनी तुलना नहीं किया ठीक है ना रहन ना रहन ना रहन ना रहन